यहाँ पे हमको rhombus का पेरीमीटर दिया गया है 56 सेंटीमीटर। अगर इसकी हर एक साइड की लेंथ को किया जाता है हाफ तो इसका पेरीमीटर कितना होगा ये हमको फाइंड आउट करना है। तो देखिए मैंने यहाँ पे राइट कर लिया है पेरीमीटर ऑफ rhombus, ये है 56 सेंटीमीटर। तो मैं यहाँ से साइड निकाल लूंगा। साइड ऑफ rhombus क्या हो जाएगी, ये हो जाएगी 56 डिवाइड बाई 4। पेरीमीटर को 4 से डिवाइड कर देंगे क्योंकि rhombus की भी हर एक साइड की जो लेंथ होती है वो होती है इक्वल। तो जब इसको यहाँ पे 4 से डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा 14 सेंटीमीटर। आगे यहाँ पे बोला गया है कि इसकी जो साइड है ना उसको अगर हाफ कर दिया जाए, ठीक है, तो मैं यहाँ पे 14 का हाफ कर देता हूँ तो ये हो जाएगा कितना, कट के ये आ जाएगा 7 सेंटीमीटर। तो अभी जो rhombus है ना उसकी साइड की लेंथ है 7 सेंटीमीटर। तो मैं यहाँ पे राइट करता हूँ side, now side of rhombus. तो अभी जो rhombus की साइड है वो कितनी है, 7 सेंटीमीटर है हाफ होने के बाद। तो लिखेंगे now perimeter, perimeter of rhombus. तो ये कितना हो जाएगा, 4 मल्टीप्लाई बाई साइड। तो 4 मल्टीप्लाई साइड आई है मेरी कितनी, 7, तो 7 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा 28 सेंटीमीटर।